कि अपर वह अधान के टीम 3 से कहता है कि वह अधसे इसे डिपार्टमेंट पर फोकस करेगा उसके जाने के बाद वे लोग आपस में डिसक्स करते हैं कि आज तक poking Timheran कि लिए सब cocaine को मोटिवेट करती है हम रब करेंगे और इस साल का बात इपने लेने करने कि लिए के मैंक वहार जाते है वह देखता है उसने सब के बारें इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली है यह मैंग टीम 3 की लीडर इसे म्यूज कंपनी का इंफॉर्मेशन बैंक भी कहते हैं इसकी स्पेशालिटी यह है कि प्रिवेश के सेल्स रिकॉर्ड एजी लियाद रखती है कंपनी के 20% बस इस इंप्लॉई के पास है यह जिया जो एक सिंग बनना चाहता है यह है कि रिपोर्ट और कॉंट्रेक्स बनाने में बहुत क्रिएटिव है पर यह एक रॉमेंटिक नौवल राइटर बनना चाहता है यह है जियांग यह म्यूज कंपनी में कैशर बन कर आई थी पर उसे सेल्स डिपार्टमेंट में ट्रांसवर कर दिया गया ऑफिस में यह बस सोती रहती है और लंस टाइम पर ही उठती है ऑफिस से बाहर आते ही यह सुपर मॉडल बन जाती है वैंकाय कहता है कि चाहिज इतनी अबिलिटी हो पर जब तक काम का पैशन नहीं होगा तब तक सब वेस्ट है वैं गेम का पार उठाकर कहता है यूतांग को एक्स्ट्रो क्रेम और शूगर वाली टीप पसंद है वैं चीफ से 10 मिंट कप लेकर उनके लिए कॉफी लेकर आती है और आयशा को बताती है आयशा बताती है कि डाइबिटीज हो गई है इसलिए मैंने दूसरी कॉफी रेडी कर दी है आयशा उन्हें कॉफी देती है और दो एंप्लॉई आपस में बाते करके आयशा को युतांग से बैटर बताती है और कहती है कि उसे सीधा से गार्बिज लाइक से टीम में ट्रांसफर कर दिया युतांग भी सब सुनती रहती है आयशा भी वहां कर यह सब सुन लेती है और उन दोनों को डाट कर वहां से रात को सब लोग युतांग से पहले ही घर चले जाते हैं वहां रखे हुए मिमी सोब उठाकर देखती है प्लैश बैक में दिखाते हैं युतांग बच्पन में मिमी सोब भी यूज करती थी और उसने अपने मम्मी से प्रॉमिस किया था कि वह बड़ी होकर मिमी के लिए का युतांग घर आ जाती है उसके डैड और उसका भाई एक कैफे चलाते हैं उसके भाई कर ड्रीम है कि वह बड़े रेस्टोरेंट में काम करना चाहता है तो वह अलग अलग टाइप की कॉफी बनाकर टेस्ट करता रहता है और युतांग से उसका प्रमोशन होने की कुशी मे कल बड़े रेस्टोरेंट चलने के लिए कहता है युतांग उन्हें अपने डिमोशन के बारे में कुछ नहीं बताती बस ट्वीट देने के लिए मान जाती है रात को वह रूम में बैठ कर सोचती है कि उन्हें कैसे बताऊंगे प्रमोशन नहीं डिमोशन हुआ है अपनी गोल्फरेंट को पर्पोस करने वाला है वनकाय उसके पीछे बागता रहता है यह सोचकर युटांग हसती है मॉर्निंग में वैंकाय को युटांग के घर के बाहर दिखाते हैं वह भी उसके घर के नीचे अनाउंस करता है कि युटांग को सेक्रेटरी पोस्त से सेल्स भागती रहती है वनकाय पूरे एरिया में अनाउंस कर देता है कि युटांग का डिमोशन हो गया है वनकाय उसे कैली के डैट की रेस्टराइंट में लेकर आता है जहां वे अपने स्कूल टाइम में भी आते थे वह उनसे पुराना ओर्डर लाने के लिए के लिए कर वैंस उसे पताती थी युटांग उसका मुबंद करती है पर वैंकाय उसका हाथ अटाकर पूछता है कि और क्या क्या बोलती थी यह कैली उसे सब बता देती है उसके डैट दोनों के लिए आइस्क्रीम लेकर आ जाते हैं और पुराने रूल की तरह ही पे करने के लिए कहते हैं र युटांग की में पास्का लेक्शे कहता है कि मैं पिछले 10 सालों से 17 कॉल और कहते हैं कि मुझे नहीं लगता तुम सेज्स डिपार्टमेंट हैंद्रण करके पाओंगी युटांग कहते है कि तुमें CEO बनकर खुशी हो रही होगी다고 आप सब कुछने के लिए रेडी हो जो वेंकाई कहता है कि तुम से कुछ नहीं होगा युतांग कहते हैं कि में तुम्हें प्रूव करके दिखाऊंगी और बिना कि तुम यहां क्या कर रहे हो उसके डैड कहते हैं कि वह मिलने आया था तो उन्होंने उसे लंच के लिए इन्वाइट कर लिया वैंका उसे जल्दी से रैडी होने के लिए कहता है युतांग अपने आपको उनलकी बताती है चारों एक बड़े रेस्टरॉन में आते हैं युत कारों में उसे बताने से माना करती है पर उन्हों को पहले ही पता है वह कहते हैं कि अपको क्यों प्रद्जों कि थो कुरूंस थे ट्रूइट करने लगते हैं यूतांग बूशती है कि क्या उने इंबरेसिंग फील नहीं हो रहा है तो नों मना कर देते हैं नेक्स दे कंपनी के बाहर खड़े होकर यूतांग कहती है कि वह 10 साल पुराना टाइम वापस लाएगी जब वह उससे बैटर थी ऑफिस में जिया को कांट्रेक्ट कर देते हैं और यूतांग को रिलेक्स करने के लिए कर वापस जाने के लिए कहता है इसके साथ कार में बैठने जाती है पर वे उसे लिफ्ट नहीं देता और वीस मिंट में ऑफिस पहुचकर मीटिंग अटेंट करने के लिए के टेम तरी अपने ही वर्क्स में लगी रहती है और बॉस के आने की आवास सुनकर काम करने के अक्टिंग करते हैं वैंक उन्हें काम रोकने के लिए कहता है और सब को सामने आने के लिए कहता है एक बड़ा प्रोजेक्ट यौर्ज जो टीम वन को दिया जाने वाला था पेहले बार नहीं करता है और जोब करना हो रहते हैं उन्हें करते करते हैं और कोई क्लाइंट में काम पूरा नहीं क được और युटांग उकुछ भी करकर के वापिस में यूतांग उसे देखते रहती है वैंकाई सबसे कहता है कि वैस्ट डिपार्टमेंट पर जादे पैसे खर्च नहीं करेगा तो खुद ही जाकर लंच ले आना और डिसाइड कर लो कि कौन जाएगा सब यूतांग को छोड़कर साइड हो जाते हैं यूतांग सूचते हैं कि उसके साथ ये सब होना ही है तब ही वैंकाय किसी को अंदर बुलाता है यह चैनियू जो अपने आपको सेल्स गौड्ड बताता है यूतांग उसे देखर अपना पेस हाइड कर लेती है वैंकाय उन्हें know who पहचांद लेता है ज्यांग पूछती कि क् वार डिया के सामने वे लोग आसा प्रटेंट करते हैं अपने काम में होई लग जाते हैं योतांग उन्हें कर भाहर ले जाती है भास ने इतना बला प्रोजेक्ट का दे रहता है चीव कहती है कि यह प्रोजेक्ट दोनों नए मेंबर्स कोई हैंडल करने दू आयशा वैंकाई को बताती है कि उसे यह तो पता था कि चैन्यू भी क्या सुन हुआ है पर यह नहीं पता था कि यूतांग भी उसकी गल्फरेंड रह चुकी है वैंकाई कहता है कि कोई फक नहीं पड़ता बाहर यूतांग कि पीस और लव के साथ रहना है यूतांग कहती है कि लव नहीं सिर्फ पीस चैन्यू कहता है कि वह यहां बस एक मन्त के लिए आया है चैन्यू सब के सामने अपनी तारीफ करता रहता है चीफ यूर्स प्रोजेक्ट चैन्यू को हैंडल करने के लिए कहती है चैन्यू देती है चेपकर कहता है कि मेनजर एक लेडी है वहां एक विक में कर सकता है चीफ तो Borth करनी हो तो उसकी आवाज निकल नहीं बंद हो जाती है ये सुनकर चीफ उसके से कौंट्रےक्ट ले लेती है ज्यांग चैक्यु के पास आती है 9 यूसे पार से खाना लने का काम दिती है जैंग कहते हैं कि वे इतने हैंसम नड़के तो वनकाई कहते है कि फिर मुझे ही सब कुछ हैंडिल करना पड़ेगा मेरे टीम 3 को सुधाने के एफर्ट्स वेस्ट हो जाएंगे चैनी और यूतांग खाना खरीदने आते हैं चैनी उसे पास्ट की बाते ही करता रहता है जब वे उसका बॉइफरेंड था यूतांग कहती ह कि अपने तुम्हारी गर्फरेंड नहीं हूं वेंकाई और आईशा उन्हें देखते रहते हैं वे जोने उसे देखकर शौक हो जाते हैं और अंदर जाते हैं वेंकाई उतांग से कहता है कि प्रोजेक्ट पर काम करने की जगा वे अपने एक गर्फरेंड के साथ घूम रही है तुम्हें बस प्रॉपलस से निकलना आता है उन्हें सॉल्व करना नहीं और आईशा से पूछता है कि क्या उन्हें एंप्लोई की पनिश्मेंट रनाउंस हो गई है जो टागेट पूरा नहीं करते आईशा उतांग को देखती है वेंगाई के जाने के बाद चैनियों प कांट्रेक्ट कैंसिल होने वाला है सब लोग कहते हैं कि कल देख लेंगे और चले जाते हैं जुतांग बाकर उनके पीछे जाती है और कहती है कि कल तक बहुत लेट हो जाएगा आईशा भी सब देखते रहती है चीफ कहती है कि हम कुछ नहीं कर सकते सीनर्स को हैंडल करने इसаем एपने बेबी के पास जल्दी पहुंचना 하는데 अंकाई dancer मिलने आता है और कहत है कि उसकी अच्छा सकी केड़ अब उसकी वाकिस लेगा वह उसmaidenर करके चला जाता है जिया युतांग को बताती है कि वह कंपणी की सेल्स क्वीन थी और उसका प्रमोशन भी होने वाला था पर शादी के लिए उसने सब कुछ छोड़ दिया और शादी के बाद उसका हस्मेंट उसे मारता था तो उसने डाइवर्स ले लिया था अब वह कस्टडी के कंपणी से बात करेगी इसमें की कोई गलती नहीं है चली जाना अगले दिन ऑस्पिटल के बाहर जिया युतांग से डारेक्टर वू से मिलने के लिए कहती है जो में में प्रोड़क्ट का बैस्ट कस्टमर है युतांग कहती है कि वह कॉंट्रेक्ट कैंसल ना करने के लिए मना लेगी चाहें उसे कुछ भी करना पड़े युतांग उनसे मिलने आती है और सेकंड चांस मांगती है पर वे मना कर देते हैं वाफिस आते हुए तांग कहती है कि वह जाने की परमिशन नहीं देती और चैन्धर बास के पास यहां नहीं नहीं बताता है कि उसने प्रोड καlease करती है तोने दूसे को देखकर शोक हो जाता है कि क्या तर कहता है कि कुछ भी करने से पहले अपना brain वनकाई को आते हुए देकर बेहोश होने का नाटक करती है। वनकाई आकर उसे चेक करता है और आचासे अंबुलन्स ब्लाने के लिए कहता है। तब ही उतांग अपनी आइज ओपन कर लेती है और उसे रूट बताती है। और कहती है कि अगर वे डायकर से मिला था तो में में प्रोड़क के बारे में भी बात कर लेता। वनका चिला कर कहता है कि उसे ऐसा मज़ाग नहीं करना चाहिए। वितांग बिचिला कर कहती है कि उसमें ब्रिकफस्ट भी नहीं किया वे ठीक से खड़ी भी नहीं हो पा रही है बनकाय कहता है कि दोबारा ऐसा मत करना वरना तुम्हें परस्ताना पड़ेगा वितांग कहती है कि तो निकाल दो जॉब से